आकर्षक लाइट एंड साउंड सिस्टम से नए रूप में दिखेगा महाकाल मंदिर परिसर 721 करोड रुपे की राशी से किया जा रहा है मंदिर परिसर का विस्तार धर्म और अध्यात्म का केंदर श्री महाकाल मंदिर उज्जैन जहां देश विदेश से लाखों शद्धालू बाबा महाकाल की दर्शन के लिए आते हैं शद्धालूओं के दर्शन को सुखद और आसान बनाने के उद्धेश से महाकाल मंदिर परीसर उजयन शेग्रही अती आकरशक स्वरूप ग्रहन करने जा रहा है आकरशक लाइट एंड साउन सिस्टम इस्थाफिद होने से महाकाल परीसर बिलकुल नए रूप में दिखेगा महाकाल मंदिर परीसर विस्तार उजना के प्रथम चरण के कार्य नब्धे प्रतीशत पून हो चुके हैं कुल 714 करोड रुपे की परियोजना में से मद्प्रदीश सरकार 421 करोड रुपे की धन राशी खर्श कर रही है केंदरांश 271 करोड रुपे के साथ ही प्रबंद समेती 21 करोड की राशी खर्श कर रही है मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान ने मंत्राले में शुकुरवार को उज्जेन में संचालित निर्मार्ण कार्यों और सौनरी करण योजनाओं की समिक्षा की CMC चोहान ने कहा कि श्री महाकाल मंदिर परिसर विस्तार योजना के कार्यों को आगामी तीन महा में विवस्थित रूप से पूर्ण कर लिया जाए इन कार्यों की पूर्ण होने पर लोकारपन की तीथी तै होगी इसके लिए मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंग चोहान दिरली जाकर प्रधान मंत्री श्रीम नरेंदर मोदी को आमंत्रित कर लोकारपन का अनुरोद करेंगे मुख्यो मंत्री शीच चोहान ने निर्देश दिये कि महाकाल मंदिर के अलावा उज्जेन के अन्य मंदिरों और दर्शनिय इस्थानों का इस तरह विकास हो और अन्य गतिविध्याएं भी संचालित हो जिससे शद्धालू और परेटक एक दो दिन रुकना चाहें शद्धालू यहां की यात्रा के बाद पूर्ण आनंद और संतोष का भाव लेकर जाएं सीमशी चोहान ने कहा कि आगामी महाशिवरात्री को उज्जेन के घर घर में दीब जलाएं इसमें व्यापक जन भागेदारी हो